नमस्कार दोस्तों, आप लोग को Johar Exam में स्वागत है दोस्तों। तो चलिए दोस्तों, आज हम लोग Jharkhand Mahila Supervisor, जो आप लोग को Jharkhand Mahila Supervisor में दोस्तों आप लोग को GK/GS में कितना क्वेश्चन पूछा जाएगा दोस्तों, तो ट्वेंटी क्वेश्चन पूछा जाएगा। कितना? ट्वेंटी। तो चलिए दोस्तों, आज हम लोग ट्वेंटी प्रश्न करेंगे और आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि आप लोग ट्वेंटी क्वेश्चन में आप लोग कितना सही कर पा रहे हैं। पंद्रह से फिफ्टी, पंद्रह से फिफ, पंद्रह से सोलह क्वेश्चन आप लोग कर पा रहे हैं कि नहीं दोस्तों, तो आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि बीस क्वेश्चन में आप लोग कितना सही कर पा रहे हैं ये पे GK/GS में, क्योंकि आप लोग को महिला सुपरवाइजर में GK/GS का ही बहुत ही बड़ा रोल रहेगा दोस्तों, जो मेरिट लिस्ट बनाने के लिए, क्योंकि सब अपना स्पेसिफिक सब्जेक्ट को स्ट्रॉन्ग कर लिया हुआ है। जो भी स्टूडेंट GK/GS को स्ट्रॉन्ग किया होगा तो सोचिए उन लोग भी का ज़्यादा स्कोरिंग आ सकता है। तो अपना स्कोरिंग GK/GS के माध्यम से ज़्यादा कर सकते हैं, जिसमें आप लोग सेफ स्कोर पर रहिएगा दोस्तों। तो चलिए हम लोग ये आज का एमसीक्यू करते हैं दोस्तों, जो आप लोग को मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए फर्स्ट क्वेश्चन में क्या है दोस्तों, तो युआन किस देश की मुद्रा है? तो युआन किस देश की मुद्रा है? जापान, चीन, इटली, युगोस्लाविया। तो मुद्रा ये जो है युआन किस देश का मुद्रा है दोस्तों? तो ये है आप लोग को चाइना का है। किसका है दोस्तों? चाइना। तो चाइना का देखिए दोस्तों, तो चाइना का राजधानी भी क्या होगा इसका? बीजिंग हो जाएगा। क्या हो जाएगा? चाइना का राजधानी बीजिंग हो, हो जाएगा। अब आगे देखिए दूसरा क्वेश्चन में, अब देखिए दूसरा क्वेश्चन में राष्ट्रीय खेल है, तो भूटान का राष्ट्रीय खेल कौन सा है? तो भूटान का राष्ट्रीय खेल कौन सा है? हॉकी, खो खो, तीरंदाजी, ताइक्वांडो। तो भूटान का राष्ट्रीय खेल क्या है दोस्तों? तो भूटान का राष्ट्रीय क्या है? तीरंदाजी है। अब देखिए दोस्तों भूटान, तो भूटान का राजधानी क्या है दोस्तों? तो थिम्पू है। क्या है? थिम्पू है। और इसका मुद्रा क्या है? तो न्यू अस्ट्रग्राम है, न्यू न्यूग्रस्ट्रम है। तो इसका क्या है मुद्रा? न्यूग्रस्ट्रम। थोड़ा प्रोनाउंसिएशन में दिक्कत हो रहा है तो इससे कोई सॉरी। अब देखिए अगला क्वेश्चन में क्या है कि डूरंड कप के एक सौ तीसवें संस्करण का आयोजन कहाँ किया गया? कहाँ किया गया था दोस्तों? तो कलकत्ता में, गोवा में, बेंगलुरु में, रांची में। तो ये कहाँ किया गया था दोस्तों? तो ये किया गया था डूरंड कप का जो एक सौ तीसवें संस्करण का आयोजन कहाँ किया गया था? तो ये कलकत्ता में किया गया था। कहाँ पर? कलकत्ता में। आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन।
देखिए दोस्तों कि देश के पहले chief defence staff general Bipin Rawat को मरणोपरांत किस पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो किस प्रकार, किस पुरस्कार से जनरल बिपिन रावत को मरणोपरांत पुरस्कार से सम्मानित किया गया है दोस्तों? तो परमवीर चक्र, महावीर चक्र, पद्म भूषण चक्र या अशोक चक्र। तो किस चक्र से सम्मानित किया गया है दोस्तों? ये जनरल बिपिन रावत को तो ये किया गया है आप लोग को पद्म विभूषण पुरस्कार से। अब आगे देखिए, अब देखिए भाषा है, क्योंकि आप लोग को भाषा से भी एक क्वेश्चन आप लोग को भाषा और लिपि से रहेगा दोस्तों, इसीलिए आप लोग भाषा और लिपि को भी अच्छे से कर लीजिए। तो देखिए भाषा, तो भाषा हमें देखिए कौन सा एक सुमिलित नहीं है, तो इसमें चारों में से कौन सा जो है समूह परिवार है उसमें सम्मिलित नहीं है। तो देखिए इसमें कौन सा नहीं है दोस्तों, देखिए इंडो आर्यन भाषा समूह ये पच परगनिया से है, ये सही है दोस्तों। देखिए द्रविड़ भाषा समूह ये मालतो से है, ये भी सही है। आस्ट्रिक भाषा समूह ये नागपुर, ये गलत है दोस्तों। आस्ट्रिक भाषा समूह ये गलत है दोस्तों। ये की कैसी भाषा है दोस्तों? तो ये आर्यन भाषा है दोस्तों, इंडो आर्यन भाषा है। क्या है ये? इंडो आर्यन। जबकि तीनी चीनी तिब्बती भाषा समूह ये बोडो है, तो इसका राइट आंसर यही होगा दोस्तों। देखिए तो इस क्वेश्चन में कौन सा सुमिलित नहीं है, तो ये आपको ऑप्शन नंबर कौन सा सुमिलित नहीं है, तो ऑप्शन नंबर सी सुमिलित नहीं है। अब आगे क्वेश्चन देखते हैं। देखिए क्या योग तथा आयुर्वेद पर विश्व का पहला अंतरिक्ष नहीं अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया? तो योग और जो आयुर्वेद है पर विश्व का पहला कहाँ पर अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन किया गया था दोस्तों? तो ये आप लोगों को कहाँ किया गया था? जाग्रेब में, प्राग में, वियना में, बर्लिन में। तो ये कहाँ पर किया गया था दोस्तों? तो जाग्रेब में, जाग्रेब में किया गया था। आगे देखिए, अब देखिए खजुराहो मंदिर का निर्माण किसने किया था? तो खजुराहो मंदिर का निर्माण किसने किया था दोस्तों? तो ये आप लोगों को होल्क ने, सिंधिया ने, बुंदेला राजपूत ने या चंदेल राजपूत ने। तो खजुराहो मंदिर का निर्माण किसने किया था दोस्तों? तो इसका निर्माण कौन किया था? चंदेल राजपूत किए थे दोस्तों। ये कब किए थे? दसवीं से बारहवीं सदी के में जब चंदेल शासकों का हुआ था, तब ये खजुराहो मंदिर का निर्माण हुआ था। अब देखिए इस मंदिर कहाँ पर है दोस्तों, तो ये एमपी में कहाँ है, एमपी मध्य प्रदेश में है दोस्तों। कहाँ पर है ये, मध्य प्रदेश में। जो देखिए दोस्तों खजुराहो मंदिर किसके लिए प्रसिद्ध है, तो ये खजुराहो मंदिर हिंदू और जैन धर्म से संबंधित है। किसके लिए है, तो ये आप लोग को जैन धर्म और हिंदू धर्म से संबंधित है खजुराहो मंदिर। ये कहाँ पर है, मध्य प्रदेश में एक, एक, एक जिला है जो छतरपुर में। आगे देखिए, अब देखिए क्या निम्नलिखित में कौन सा एक फतेहपुर सीकरी में स्थित नहीं है, तो कौन सा इस चारों में से एक फतेहपुर सीकरी में स्थित नहीं है दोस्तों? पंचमहल, मोती मस्जिद, सलीम चिश्ती का मकबरा या मरियर, मरियर पैलेस। तो कौन सा जो फतेहपुर सीकरी में स्थित नहीं है दोस्तों, इस चारों में से ये कौन सा नहीं है, तो ये आप लोगों का है दोस्तों मोती मस्जिद। मोती मस्जिद कहाँ पर स्थित है दोस्तों, ये तो दिल्ली में स्थित है। कहाँ पर है, दिल्ली में स्थित है। ये कहाँ है, दिल्ली में। आगे देखिए क्या है कि गांधी जी ने किस धार्मिक ग्रंथ को अपनी माता कहा था, तो गांधी जी ने किस धार्मिक ग्रंथ को अपनी माता कहा था, रामायण को। आगे देखिए क्या है, the new testament को, भगवत गीता को, कुरान शरीफ को। तो गांधी जी ने किसको कहे थे दोस्तों, ये माता कौन सा, तो ये आप लोगों को ऑप्शन नंबर कौन सा होगा, ये आप लोगों को ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, भगवत गीता को कहे थे। अब आगे देखिए, देखिए हड़प नीति किसने दिया था, तो हड़प नीति कौन सा गवर्नर ने दिया था दोस्तों, तो Lord Cornwallis, Lord Dalhousie, Lord Bentinck या लॉर्ड कैनिंग। तो देखिए दोस्तों आप लोग को संभावना बहुत ही झारखंड में प्रबल रहता है दोस्तों कि आप लोग को गवर्नर से एक दो क्वेश्चन बराबर झारखंड के एग्जाम में जरूर देखने के लिए मिल जाता है दोस्तों। तो इसीलिए आप लोग गवर्नर जो है ना, आप लोग को जो होगा लूसेंट में, आप तो लूसेंट में आप लोग थोड़ा मोड़ा देख लीजिए गवर्नर्स को, जो जो आप लोग को हिस्ट्री में मिलेगा दोस्तों, तो उसमें आप लोग एक बार ज़रूर देख लीजिए, क्योंकि झारखंड में गवर्नर से जो भी आए थे गवर्नर बने थे वो सबसे एक दो क्वेश्चन ज़रूर झारखंड में पूछा जाता है दोस्तों, इसीलिए आप लोग इस टॉपिक को छोड़िएगा मत। तो देखिए अब तो हड़प नीति किसने दिया था दोस्तों, तो हड़प नीति किसने दिया था, लॉर्ड बेंटिंक ने दिया था। कौन दिया था दोस्तों, लॉर्ड बेंटिंक ने। आगे देखिए, अब देखिए क्या है ग्यारह नंबर क्वेश्चन की भारत में कैबिनेट मिशन किस लिए भेजा गया था? तो भारत में कैबिनेट मिशन किस लिए भेजा गया था दोस्तों? एक राष्ट्रीय सरकार स्थापित करने के लिए, शक्ति के अंतरण के लिए संवैधानिक व्यवस्था निश्चित करने के लिए, पाकिस्तानी की जिन्ना की मांग को स्वीकार करने के लिए, भारत की आज़ादी देने के इनकार करने के लिए। तो भारत में कैबिनेट मिशन किस लिए भेजा गया था? तो ये आप लोग को किस लिए भेजा गया था दोस्तों? ये भेजा गया था आप लोग को 24 मार्च को, कितना? 24 मार्च मार्च को भेजा गया था 1946 ईस्वी को। कब? 1946 ईस्वी में को दिल्ली आया था ये कैबिनेट मिशन में ये भेजा गया था। और इस मिशन का मुख्य उद्देश्य क्या था, था कि मुख्य उद्देश्य था कि भारत का संविधान तैयार करने के लिए एक कार्य प्रणाली तैयार करना, समझ, और तथा अंतरिम सरकार के लिए आवश्यक प्रबंध करना, इसके लिए ये कैबिनेट मिशन का ये मुख्य उद्देश्य यही था। तो देखिए तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा। कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। कि शक्ति के अंतरण के लिए एक संवैधानिक व्यवस्था निश्चित करने के लिए, क्योंकि संविधान सभा बनाने के लिए एक, एक, एक कार्य प्रणाली तैयार करना है, इसके लिए कैबिनेट मिशन बनाया गया था दोस्तों, इसलिए भेजा गया था। अब देखिए क्या है कि भारत में पहली बोलती फिल्म थी, तो आप लोगों को ज़रूर पता होगा दोस्तों, ये जीके तो बहुत ही इजी है, समझे। तो भारत में पहली बोलती फिल्म कौन थी? तो ये आप लोग को आरा आलम आराम आलम आरा था, आलम आरा जो पहले बोलती फिल्म था दोस्तों ये। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, इसमें देखिए निम्नलिखित में से किस शहर को भारत का शून्य मील केंद्र के नाम से भी जाना जाता है? तो किस शहर को भारत का शून्य मील केंद्र के नाम से जाना जाता है दोस्तों? जबलपुर, इलाहाबाद, नागपुर, दिल्ली। तो किसे जाना जाता है दोस्तों? भारत का शून्य मील केंद्र के नाम से किसे जाना जाता है? तो ये आप लोग को नागपुर को जाना जाता है। देखिए अब ऊंचे क्षेत्रों में लेटेराइट मृदा की रचना होती है, तो क्षारीय होती है, लवणीय होती है, अम्लीय होती है, संतुलित होती है। तो ऊंचे क्षेत्रों में लेटेराइट मृदा की रचना कैसी होती है दोस्तों? तो इसका कैसी में होती है? तो ये होती है आप लोग को अम्लीय होती है। कैसी होती है? अम्लीय। आगे देखिए देखिए जीवमंडल आधार आरक्षित क्षेत्रों की पहली परियोजना स्कीम कौन सी थी? तो जीवमंडल की जो आरक्षित क्षेत्र था उस उसका पहली परियोजना स्कीम कौन थी, कौन सी थी? तो इस, इस परियोजना का स्कीम क्या था दोस्तों? तो इस परियोजना का स्कीम क्या था? तो नीलगिरी जीवमंडल आरक्षित क्षेत्र, जो इसका स्थापना उन्नीस सौ कब हुआ था? छियासी ईस्वी में हुआ था। कब हुआ था? उन्नीस सौ छियासी ईस्वी में। आगे देखिए, अब देखिए सोलह नंबर क्वेश्चन में क्या है कि भारत में एक ढलानदार पर्वतीय भूभाग में 200 सेमी से अधिक वर्षा होती है तो वहाँ निम्नलिखित में कौन सी खेती हो सकती है? तो वहाँ जहाँ पर भी कोई भी ढलान हो वहाँ पर भूभाग में जो भी भूमि में 200 सेंटीमीटर बारिश होता है तो उस जो भी भूमि वो जो भी खेत होता है तो उस खेत में क्या उपज हो सकता है? तो कपास, जूट, तंबाकू, चाय। तो क्या उपज हो सकता है? तो ये हो सकता है आप लोग को चाय उपज हो सकता है। देखिए निम्नलिखित में देखिए हाँ वही कि निम्न में से कौन सा मिलान सही नहीं है। तो इसमें कौन सा मिलान सही नहीं है दोस्तों? इसमें देखिए तो इसमें कौन सा एक मिलान सही नहीं है? तो देखिए ये स्टील प्लांट है, केराउल स्टील प्लांट उड़ीसा में है क्या? ये तो सही है दोस्तों। दुर्गापुर स्टील प्लांट पश्चिम बंगाल में है तो ये भी सही है। भिलाई स्टील प्लांट ये महाराष्ट्र में नहीं है दोस्तों, तो ये कहाँ पर है? छत्तीसगढ़ में। कहाँ पर है? भिलाई स्टील प्लांट कहाँ है? छत्तीसगढ़ में, महाराष्ट्र में नहीं है। देखिए बोकारो स्टील प्लांट ये कहाँ है? झारखंड में। देखिए एक आप लोग को ये करंट अफेयर्स है दोस्तों, ये झारखंड में संरक्षणवादी और सक्रिय कार्यकर्ता की पहचान करें जो एक महिला ट्रांसफॉर्मिंग इंडिया जो 2017 पुरस्कार से प्राप्तकर्ताओं में से एक है। तो वो कौन सा महिला है दोस्तों? तो इसमें देखिए कौन सी महिला है? ये जाह्नवी तंवर है, ज्वाला ठाकुर है, जमुना टुड्डू है, जूही कन्हे कन्हेकर है। तो कौन है दोस्तों? तो ये है आप लोग को जमुना टुड्डू है। आगे देखिए, अब देखिए, भारत में राष्ट्रीय आय के प्राकलन तैयार किए जाते हैं। तो भारत में राष्ट्रीय आय का प्राकलन तैयार किए जाते हैं, कौन करता है दोस्तों, किसके द्वारा करता है? तो ये राष्ट्रीय विकास परिषद द्वारा, राष्ट्रीय उत्पादकता परिषद द्वारा, राष्ट्रीय आय समिति द्वारा, केंद्र सांख्यिकी संगठन द्वारा। तो ये किसके द्वारा किया जाता है दोस्तों? तो ये आप लोगों को केंद्रीय सांख्यिकी द्वारा। अब देखिए लास्ट क्वेश्चन है, तो इसमें क्या है कि निम्नलिखित में कौन सी मात्रात्मक उधार नियंत्रण तकनीक नहीं है? तो बैंक दर है, नगद आरक्षण अनुपात है, संविधान संविधिक तरलता अनुपात है, बचत जमा खाते पर ब्याज के दर में वृद्धि है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो ये आप लोग को ये है आप लोग को बचत जमा खाते में ब्याज दर की वृद्धि है। तो चलिए दोस्तों आज के लिए हम लोग यहीं तक मिलते हैं, फिर मिलते हैं कल नेक्स्ट क्लास में। जो आप लोग जरूर बताइएगा दोस्तों कि ट्वेंटी क्वेश्चन में आप लोग कितना सही कर पा रहे हैं, समझे, क्योंकि एटलीस्ट आप लोग फिफ्टी से ऊपर ला रहे हैं तो सोच लीजिए कि आप लोग का GK/GS में अच्छे लेवल में तैयारी हो चुका है। तो इसीलिए आप लोग कमेंट बॉक्स में एक बार ज़रूर बताइएगा। तो चलिए फिर मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्लास में।